ओम शांति। पतित पावन गीता का भगवान लिबरेटर संगम युग पर आकर हम आत्माओं की भटकी हुई बुद्धि को ठिकाना देने के लिए हर रोज़ मीठी मीठी शिक्षाएं देते हैं। और आज की बाबा की मीठी शिक्षा है कि इस दुख धाम के घाट पर बैठकर हमें शांति धाम और सुख धाम को याद करने का पुरुषार्थ करना है। और जो बच्चे निश्चय बुद्धि हैं वही पुरुषार्थ में आगे बढ़ सकते हैं। तो आइए रिवाइज करते हैं आज के 15 सितंबर 2022 के मधुर महावाक्यों को। हमारे पुरुषार्थ का आधार क्या है? निश्चय। किन बातों पर निश्चय होने से हम पुरुषार्थ करते हैं? बाप नई दुनिया की सौगात लाए हैं, इस पुरानी दुनिया का विनाश होना ही है। संगम युग पर आकर शिव बाबा कौन से कर्तव्य करते? राज्य देते, शिक्षा देते, सबको मौत देते, गीता ज्ञान सुनाते, स्वर्ग की सौगात लाते, पावन बनाकर ले जाते, नई दुनिया स्थापन करते, स्वर्ग का मालिक बनाते। <clears throat> Shiv बाबा को याद करने से क्या फायदे होते? पाप कटते, बेड़ा पार होता, शांति के टावर में आ जाते। क्या होने से क्या होता है? विनाश न हो तो शांति भी ना हो, निश्चय नहीं होगा तो सुधरेंगे भी नहीं। कला कम होने से सुख कम हो जाता। संगम युग याद पड़ने से स्वर्ग याद पड़ता है। पढ़ाई अच्छी रीति पढ़ेंगे तो ऊंच पद पाएंगे। हमारा राज्य होता है तो धरनी भी एक होती है। सूखे तमोप्रधान झाड़ को कलम न लगे तो प्रलय हो जाए। सुखधाम और शांतिधाम की याद में न रहने से दुख भासता है। अच्छी रीति नहीं पढ़ेंगे तो त्रेता में भी पिछाड़ी का थोड़ा समय रहेंगे। Aaj ki Murli के अनुसार शब्दों के अर्थ इस प्रकार हैं। वाणी से परे अर्थात घर, ऊंच ते ऊंच अर्थात टावर, शांति का टावर अर्थात घर, दो कला कम अर्थात त्रेता युग, प्रलय अर्थात सारी सृष्टि जलमयी, स्वयं को स्वयं की दुआएं अर्थात खुशी मिलना, गुरु अर्थात जो वापस निर्वाण धाम वानप्रस्थ में ले जाए।
संगम युग पर क्या-क्या होता है? हम घर जाने का पुरुषार्थ करते, बाप नई दुनिया की सौगात लाते, देवी देवता धर्म की स्थापना होती, हम बाप और सृष्टि चक्र को याद करते, हम निश्चय के आधार पर पुरुषार्थ करते, पवित्रता सुख शांति का धर्म स्थापन होता, हम बाप और रचना के आदि मध्य अंत को जानते, सारे तमो प्रधान सूखे हुए झाड़ की फिर से कलम लगती, गुप्त वेश में शांति धाम और सुख धाम की स्थापना होती। मुझे करना है, मुझे बदलना है। जो बच्चे ऐसी ऑफर करते हैं उन्हें कौन से तीन प्रकार की दुआएं मिलती? स्वयं को स्वयं की, बाप द्वारा, ब्राह्मण परिवार द्वारा। श्रेष्ठ परिवर्तन में फास्ट गति लाने का आधार क्या है? संकल्पों की एकाग्रता। हम बच्चों को किन बातों की धारणा करनी है? पढ़ाई अच्छी रीति पढ़कर ऊंच पद पाना है, अपने को सुधारने के लिए निश्चय बुद्धि बनना है, आफतें आने से पहले नई दुनिया के लिए तैयार होना है, वाणी से परे वानप्रस्थ में जाने के लिए इस दुख धाम को भूल शांति धाम और सुख धाम को याद करना है। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। अब समय चल रहा है वाणी से परे शांति धाम में जाने का, जिसके लिए निश्चय बुद्धि बन हमें पढ़ाई पढ़नी है और ऊंच पद पाने के लिए स्वयं को अन्य सभी बातों से मुक्त कर एक बाप की याद और पढ़ाई में ही व्यस्त रखने का पुरुषार्थ करना है। ओम शांति।